जय हिंद साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज इस वीडियो पर हम जानेंगे यूटेट का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरते हैं। तो सारे स्टेप वाइज आपको मैं बताऊंगा। इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। uttarakhand टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट अर्थात uttarakhand अध्यापक पात्रता परीक्षा। स्टेप वाइज आपको फॉर्म फिलअप से लेकर जो आपका फ़ी पेमेंट है, फीस जब जमा करते हैं तब वहाँ तक मैं आपको स्टेप वाइज यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला आपका स्टेप क्या रहेगा, आप सर्च करेंगे यू के यूटेट डॉट कॉम, या फिर मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो सीधे ही ये साइट आपकी खुल जाएगी। अन्य जानकारियाँ आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या-क्या मिल सकती हैं, ठीक है। How to apply online, new registration, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं आपको यहीं पर मिल जाते हैं, ठीक है, यूटेट के साथ में अन्य डॉक्यूमेंट्स, तो आप यहाँ से ये डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर वो पहले से अपलोडेड है, वहाँ जाकर भी आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यूटेट 2023 का फॉर्म कैसे भरेंगे, उसके लिए आपके पास एक ईमेल आईडी होनी चाहिए, ठीक है, वैलिड ईमेल आईडी और आपका एक फ़ोन नंबर, और दोनों से यानी कि एक फ़ोन नंबर और एक ईमेल आईडी से सिर्फ एक ही फॉर्म भरा जा सकता है एक साल में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, नया रजिस्ट्रेशन या न्यू रजिस्ट्रेशन पर हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपकी एक नई वेबसाइट आपकी ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें दिख जाएंगी, आप इनको पढ़ भी सकते हैं। बाकी मैंने प्रीवियस ईयर वीडियो में बता रखा है, यानी कि पिछली वीडियो में बता रखा है, ठीक है। तो 600 फीस आपको, अ, जो है जनरल ओबीसी और इनके लिए यहाँ पर 300। तो ये पेपर फर्स्ट के लिए, एक पेपर के लिए, दोनों के लिए इस बार जो है 1000 और 500 ऐसा उसमें जो नोटिफिकेशन है नया उसमें ये है, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर क्लिक करेंगे I acknowledge के वहाँ पर, फिर प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आपका एक नया पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। देखिए आपको अब यहाँ पर क्या-क्या फिलअप करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको फिलअप करना है नेम, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर नेम फिलअप करना है, father's name, mobile number, email ID and आपको ये कैप्चा कोड को भर लेना है। ये सारी आसान जानकारियाँ हैं, आप इन सभी को भर लीजिएगा। और मोबाइल नंबर वही डालना जिसमें ओटीपी और रजिस्ट्रेशन नंबर आ सकता है, ठीक है। फिर सबमिट पर आप क्लिक कर देंगे। फिर नेक्स्ट स्टेप हम आगे चर्चा करेंगे। अब हमने जो डिटेल्स भरी थी, आपने जो मोबाइल नंबर फिलअप किया था उसका ओटीपी आपको यहाँ पर डालना है, वो आपके उस नंबर पर भेजा जाएगा। उसके बाद आप वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। फिर आपका इस प्रकार से मैसेज आएगा, your account has been created, log in details आपका ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर पर भेजा जाएगा। उसके बाद आप फिर लॉगिन करेंगे, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने अब लॉगिन कर लिया है। सबसे पहले आपको आवेदन फॉर्म ये चीज़ें भरनी है, फ़ोटो एवं हस्ताक्षर ये चीज़ें भरनी है, आवेदन की समीक्षा और अंतिम में आपका भुगतान होगा। जैसे ही आप सारे स्टेप्स भरते हुए चलेंगे तो ये आपके टिक और हरे होते हुए चलेंगे, ठीक है, होते जाएंगे। अब आपको क्लिक करना है अप्लाई फॉर यूटेट 223 यानी कि 2023 के लिए, ठीक है, 2023 के लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद के स्टेप्स आपको क्या-क्या भरना है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। अब देखिए आपको यहाँ पर कौन-कौन सी डिटेल्स भरनी है। यहाँ पर आपको अपनी लॉगिन इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी। यहाँ पर आप यूटेट फर्स्ट पेपर के लिए आवेदन करना चाहते हैं, सेकंड या दोनों के लिए, तो यहाँ पर आप क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपका नाम आएगा जो अभी, अभी आपने रजिस्टर किया था जब आपने मोबाइल और ईमेल आईडी डाली थी। यहाँ पर वो सारी चीज़ें आपको पहले से भरी हुई दिखेंगी। लिंग आपको सिलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ आपको अच्छी वाली डालनी है, नहीं जो टेंथ क्लास में आपके सर्टिफिकेट में होगी उसी को आप यहाँ पर फिल करेंगे। फादर्स नेम पहले से लिखा आएगा, मदर्स नेम आपको लिखना है। अगर विवाहित हैं तो महिला के पति का नाम इस प्रकार से लिख सकते हैं। होम डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर लिख लेंगे, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी, ये सारी चीज़ें आपको फिलअप करनी है। जैसे कैटेगरी में आप जनरल जो भी कास्ट आपकी है वो यहाँ पर फिल कर लेंगे। अगर आप ई डब्ल्यू एस से हैं तो वो यहाँ पर आप फिल कर लेंगे। देखिए जैसे मैंने ओ बी सी सेलेक्ट किया तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको उससे संबंधित जो है चीज़ें भी फिलअप करनी पड़ेंगी, ठीक है। उसके बाद सब कैटेगरी में आप भर सकते हैं, जैसे अगर आप एक्स आर्मी इस प्रकार से हैं तो नन भी भर सकते हैं जिसका नहीं है, ठीक है। फिजिकली आप अगर दिव्यांग हैं या नहीं, इस प्रकार से यस और नो करना है, ठीक है। उसके बाद जो फर्स्ट लैंग्वेज आप भरेंगे यहाँ पर प्रेफरेंस में देख सकते हैं, पहली लैंग्वेज आपकी हिंदी या इंग्लिश होगी। उसके बाद सेकंड प्रश्न पत्र आपका संस्कृत या उर्दू होगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर भरेंगे, ठीक है। और जो आपका सेकंड लैंग्वेज होगा वो प्रथम भाषा से भिन्न होगा, यानी कि इसमें जो फिलअप किया वो यहाँ पर आप नहीं फिलअप करेंगे। फिर उसके बाद देख सकते हैं यूटेट सेकंड के लिए आप मैथ्स, साइंस या सोशल स्टडीज़, तो इन दोनों में से आपका जो भी जो है, जो भी आपका जैसे कॉमर्स, आर्ट्स या साइंस आर्ट जो भी था तो उस हिसाब से आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। यूटीटी ये यूटीईटी प्रथम परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु प्राप्त की गई जो प्रशिक्षण योग्यता का विवरण आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे आप देख सकते हैं बीटीसी कर रखा है, डीएलएड कर रखा है या बीएड कर रखा है। जैसे मैंने बीएड फिल करा। उसके बाद आगे हमको अपीयरिंग, पास्ड, ठीक है, तो अपीयरिंग वाले भी इस बार यहाँ पर भर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, कौन से ईयर में आपने ये कर रखा है, ये आपको भरना है, ठीक है। ट्रेनिंग फिर उसके बाद द्वितीय प्रश्न, द्वितीय परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु प्राप्त की गई प्रशिक्षण योग्यता, फिर द्वितीय के लिए यहाँ पर ये बताया गया है, ठीक है। तो द्वितीय में भी आप भरेंगे जो सेकंड पेपर होगा यू यूटेट का, यूटेट का फर्स्ट पेपर के लिए ये भरना है आपको, सेकंड पेपर में आपको क्या क्या है ये भरना है, ठीक है। पास्ड अपीयरिंग इस प्रकार से आप यहाँ पर भर सकते हैं। फिर उसके बाद जो प्रशिक्षण योग्यता का वर्ष आपको यहाँ पर भरना है। यूटेट प्रथम परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु, ठीक है, चेक एलिजिबिलिटी कोड यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है वन टू थ्री इस प्रकार से, ठीक है। अब देखिए जहाँ जो वहाँ पर आपको कोड भरना है उसमें आपकी अर्हता एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई हैं। जैसे पहला कोड आप तब भरेंगे जब आपने सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with 50% marks and passed और appearing in final year of two year diploma in elementary education. अगर आपने B T C D L Ed कर रहा है तो पहला कोड भर लेंगे। उसके बाद देखिए अगर आपने जो B T C D L Ed या फिर एन सी टी ई के अकॉर्डिंग कर रखा है तो आप दो भरेंगे। जो भी आपने कर रखा है, जो भी डिप्लोमा, जैसे आपने फोर ईयर्स आपने बैचलर्स इन एलिमेंट्री एजुकेशन कर रखा है तब आप तीन नंबर भरेंगे। ऐसे ही फिर आप देख सकते हैं सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least 50% marks and passed और appearing in final year of two years diploma in education, तो स्पेशल एजुकेशन आप फोर यहाँ पर भरेंगे। तो यहाँ पर साफ साफ दिया गया है कि आप फाइनल ईयर में हो तो तभी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। देखिए appearing in final year of two year diploma, यानी कि या तो पास किया हो आपने या फिर आप अपीयरिंग हो जो सेकंड या लास्ट ईयर है आपका दो साल का जो भी डिप्लोमा है। उसके बाद या तो आपने B T C D L Ed कर रखा हो, ठीक है, ग्रेजुएशन एंड पास्ड और appearing in final year of two years diploma in elementary education, ठीक है। उसके बाद आ, इसके लिए आप पाँच भरेंगे, ऐसे ही छः, तो आपने जो भी कर रखा है उस हिसाब से भरना, ठीक है, ये नहीं कि जो मैंने भर दिया या जो किसी ने भर दिया, ठीक है। Shiksha Mitra passed diploma in elementary education, DElEd from IGNOU कर रखा है तो सात आपको फिलअप करना है। तो इस प्रकार से सारी अर्हताएं यहाँ पर दी गई हैं, उस बेसिस पर आपको ये फिलअप करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख भी रहा है क्लिक क्लिक here for जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो उसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो ऐसे ही सेकंड के लिए भी वही चीज़ है, आप क्लिक करेंगे क्लिक फॉर एलिजिबिलिटी कोड, यानी कि यूटेट सेकंड के लिए कोड, फिर वहीं पर जाएंगे आप, आपने जो भी क्वालिफिकेशंस कर रखी हैं, जो भी डिप्लोमा कर रखा है उस बेसिस पर वन टू थ्री नंबरिंग आपको यहाँ पर भरनी है, ठीक है। ये सारी चीज़ें क्लियर होगी, इसी में सबको डाउट होता है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, एलिजिबिलिटी कोड को जरूर चेक करना यहाँ पर क्लिक करके, ठीक है। उसके बाद है आपका एग्ज़ाम सिटी, तो आपका जो प्रेफरेंस है वो फर्स्ट सेकंड इस प्रकार से आपको यहाँ पर जो है फिल करनी है, जैसे हरिद्वार, देहरादून, उत्तरकाशी। तो इस प्रकार से जहाँ भी सेंटर है तो आप नज़दीकी या जो भी आप फिल करना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं कंप्लीट मेलिंग एड्रेस, आपका जो पूर्ण जो पता है उसको भर लीजिएगा, प्रदेश, डिस्ट्रिक्ट, आइडेंटिटी प्रूफ, ठीक है, पिन कोड, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर भर लेंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद का जो नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप है उसको हम यहाँ पर दिखाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो एप्लीकेशन फॉर्म वाला सेक्शन है वो अब हमारा फिलअप हो चुका है, तो अब हरा हो गया है। अब हमें सेकंड जो स्टेप है अपलोड फोटोज़ एंड सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। इनको अपलोड करते समय दो तीन बातों का ध्यान रखना है। एक तो जो फोटो होगा वो कलर होगा, ठीक है, और जो बैकग्राउंड है वो एक ही कलर में होना चाहिए। जेपीजी जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए, यानी कि वो पीडीएफ बनाकर आप अपलोड इसमें ना करें, ठीक है, यानी कि वो इमेज का ही फॉर्मेट होना चाहिए। और हाइट और विड्थ आपकी कुछ इस प्रकार से होनी चाहिए, साइज आपका पाँच से सौ के बी के बीच होना चाहिए, ठीक है। अगर आप ये एडिट करना चाहते हैं लैपटॉप या जो कंप्यूटर है उसमें तो आपका सिंपली हो जाएगा, बाकी फ़ोन के लिए आप फ़ोटो रिसाइजर ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये पहली चीज़ होगी। उसके बाद यहाँ पर चूज फाइल में करेंगे तो यहाँ पर आप अपलोड कर लेंगे, ठीक है। ये साइज और ये हाइट विड्थ आप इसको सेट कर लीजिएगा। दूसरा है आपका सिग्नेचर। सिग्नेचर आपका दो से पचास के बी के बीच होना चाहिए, सफ़ेद कागज़ पर होना चाहिए और विड्थ एक सौ अस्सी और हाइट सत्तर होनी चाहिए। तो इस प्रकार से आप जब ये अपलोड कर लेंगे उसके बाद आप यहाँ पर कहाँ पर क्लिक करेंगे, नीचे आप देख सकते हैं, ठीक है, सेव एंड नेक्स्ट पर। तो जो थंब इम्प्रेशन है वो भी आपको अपलोड करना है। आप सिंपली कैसे, या तो आपके घर में स्याही होगी, स्याही में डुबो कर भी कर सकते हैं, या जो जेल पेन होती है उसको लिख करके आप एक कागज़ में उस प्रकार से भी अपना बना सकते हैं। तो जैसे भी आपको सुटेबल जो है महसूस हो उस हिसाब से ये कर लीजिएगा, ठीक है। इसके लिए भी साइज सारी क्राइटेरिया आपको दी गई है और अंगुली का आप यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे और फिर हमारा नेक्स्ट सेक्शन खुल जाएगा, ठीक है। तो आप जो फोटो सिग्नेचर सारी चीज़ें अपलोड कर देंगे तो वो आपको फिर उसके बाद आप यहाँ पर फॉर्म को प्रीव्यू एक बार देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप एग्री पर क्लिक करेंगे और सबमिट कर देंगे। तो फ़ी पेमेंट आप कैसे करेंगे वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, ठीक है। ये फॉर्म आप अपना देख सकते हैं, बाकी इसमें मैंने अन्य डिटेल्स हैं तो ये पूरा फॉर्म नहीं दिखा रखा है तभी। अब देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने दोनों पेपर के लिए फिलअप किया था तो हज़ार रुपये आपका फ़ीस दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और प्रोसीड टू पेमेंट पर आप क्लिक कर देंगे, ठीक है।
अब हमारा यहाँ पर नया गेटवे या नया जो वेबसाइट है वो ओपन हो गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्ड्स के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू आप जहाँ से भी जो है फ़ीस सबमिट करना चाहते हैं तो वहाँ से आप कर सकते हैं। हम वैसे ज़्यादातर क्या करना कि नेट बैंकिंग से करोगे तो उसमें जो है जो आपका कई बार क्या होता है रिफ्रेश हो जाता है या फेल्ड हो जाती है तो उसके चांसेस कम होते हैं, ठीक है। बाकी कार्ड्स से कई बार होता है, बाकी आप केयरफुली करेंगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। हम नेट बैंकिंग पर क्लिक कर लेंगे। नेट बैंकिंग पर आप क्लिक करोगे तो उसके बाद बैंक भी आपको अच्छे से सिलेक्ट करना है, जो भी आपका बैंक होगा सारी डिटेल्स भरने के बाद आप फाइनल जो फीस सबमिशन है कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं। तो फीस सबमिशन करने के बाद आप जो है आप उसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा, उसको फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख लीजिएगा। तो इस प्रकार से आप यूटेट का फॉर्म भर सकते हैं। बाकी पेमेंट का मैंने पूरा आपको नहीं दिखाया है, वो साइट अभी चल नहीं रही है, लेकिन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जो चीज़ें मैंने आपको बताई। तो इस प्रकार से आप ये फॉर्म भर सकते हैं। बाकी चैनल से जुड़े रहें किसी भी अपडेट के लिए। धन्यवाद।